बिस्मिल्लाई रॉक्मारे रॉहीम, अस्लाम लेकुम स्टूडेंट्स, उमीद है कि आप सब सियत रिमान की बहुतरीन हालत में होंगे, मैं प्लेग लास की टीचर, स्टूडेंट्स, आज मैं आपको उर्दू काईदा पेज नमर 6 और 7 पे टेटा और सेसा की पेचान करवाऊंगी और इन्हें पढ़ना बताऊंगी, ठीक है स्टूरेंट्स, तो जल्दी से अपना उर्दू काईदा पेज नमर 6 ओपन करें, टे कहता है ट, टाटोपी, टाटाफी, टाट्माटर, टे कहता है ट, टाटोपी, टाटाफी, टाट्माटर, साथ में एक्टिविटी है सबसे छोटी टोपी के गेट ताइरा लगाएं तो students ये तीन टोपी हैं दी हुएं आपको इन में से जो सबसे छोटी टोपी होगी आपने उसके गेट ताइरा लगाने तो यह है मारे पस छोटी टोपी हम इसके great title लगाएंगे ठीक है students अब next page learn करते हैं से कहता है स स समर स साबत यहाँ पर एक साबत अंड़ है और एक टूटाब अंड़ है तो स स स साबत ठीक है से कहता है स स स समर स साबत और साथ में activity है कि साबत बोतल के गिर्द दाइरा लगा है यह तूटी हुई बोतल है और यह साबत बोतल है आपने इसको ऐसे circle लगा देने है ठीक है जी students अब हम data लिखते हैं पहले हमने data पढ़ा अब हम data लिखेंगे data लिखने की practice करेंगे सबसे पहले data की कहानी पढ़ते है students यहाँ पे टे की कहानी दी हुई है ठीक है टे से टीपो और उसकी अम्मी टे से टोकरी लेकर बजार से टे से टॉमाटर लेनेंगे दुकान देखते ही टे से टीपो टे से टॉफिया लेने की जिद करने लगा अम्मी ने टे से टीपो को समझाया कि अच्छे बच्चे जिद में करते students यहाँ पे टे की कहानी हमने पढ़ी अब हम टे राइट करेंगे यहाँ पे आपके पास arrows में टे दिया हुए आपने टोट के उपर pencil लखनी है और arrows में से pencil को गजारते हुए आपने टे टा राइट करना है ठीक है students लिखती हुए आप लोग अपने pencil द्राश किया करें और according to pattern राइट किया करें टे के उपर यह छोटी सी तोई होती है ठीक है यह हम टे के उपर छोटी सी तोई होग गना रहे है तो टेटा टोपी टेटा ट्मार्टर ठीक है हमने क्या लिखा टेटा नीचे भी आपने टेटा दिया हुए डोट्स में आपने डोट्स को डोट्स के साथ जोईन करते हुए टेटा लिखने है ठीक है students टेटा नेक्स्ट पेज भी टेटा की टेटिस दिया है आपको ठीक है आपने डोट्स को डोट्स से मिलाते हुए डेटा लिखने है ठीक है students टेटा ट्मार्टर टेटा टोपी तो नीचे डोट्स में टेटा दिया हुए आपने dots को dots से जोईन करते हुए data लिखना है ठीक है students dot को dots से जोईन करना है और data write करना है ठीक है जी students अब हम सेसा की practice करते हैं ठीक है सेसा समर सेसा साबत अब हम सेसा लिखते है तो इसको भी हमने dot को dots से जोईन करते हुए सेसा लिखना है ठीक है अपने dot को dots से जोईन करना है और सेसा write करना है ठीक है students say की उपर कितने dots होते हैं 3 सेसा समर students dot को dots से जोईन करना है ठीक है और सेसा लिखना है ठीक है dot को dots से जोईन करना है और सेसा की उपर dot होते हैं 3 तो students यह था आज का हमारा lecture इसमें हमने data और सेसा लिखना और पढ़ना सिखा उमीद है कि आपको लेक्चर के समझ आगी होगी अगर आपको कोई भी कन्फियून हो तो वीडियो को बार बार बाच करें जजा के लिए